कल मैंने आपको जितने रसोई के श्वेम पाक घर के आउशद के बारे में महीती भी थी, उसी के आगे की फोली महीती मैं और देता हूँ कल मैंने आपको कुछ ऐसी आउशदियों के बारे में बताया था जो बहुत ही अच्छी है उन में से एक महिती का दाना था, एक चूना था, एक डालचीनी थी, एक हड़ती, एक नमक था, ऐसे ही कुछ-कुछ दातें थी आज में आपको ऐसी कुछ महिती देता हूँ, जो ऐसी ही अध्वुत आउशदियां है और अपने स्वैंपाक धर के बिल्कुल मज़्दीत में उपलब्द है उन में से एक आउशद है, उसका नाम है तुल्सी तुल्सी हम सबके घर में है, ऐसा कोई भर शायद नहीं मिले जहां तुल्सी ना हो तुल्सी दो प्रकार की होती है, एक तुल्सी ऐसी है जिसको हम लोग कहते है राम तुल्सी और एक है जिसको हम कहते है शाम तुल्सी, राम तुल्सी का ऐसा होता है कि उसका रंग हलका हरा होता है, light green और जो श्याम तुल्सी है उसका रंग बहुत गहरा हरा होता है दार्क क्री कभी-कभी वो दिखने में काली भी दिखाई देखी इसलिए उसको श्याम तुल्सी कहते है तो ये जो श्याम तुल्सी है इसी के औशदिय गौन है राम तुल्सी में ज़्यादा ओशदिय गोन नहीं है तो घर में लगानी है आपको तो हमेशा सोच विचार कर श्याम तुल्सी ही लगाईए तुल्सी की विशेष्टा ये है कि ये कभी भी लगाई जा सकती है साल के किसी भी महिने में आप इसका रूपन कर सकते हैं और दूसरी विशेष्टा ये है कि ये सभी समय मिलती है कोई भी समय में आपको ये मिलती है तो आप गमले में लगा सकते हैं घर में लगा सकते हैं अब ये जो श्याम तुल्सी है इसके क्या-क्या उप्योग आप कर सकते हैं इसका सबसे बड़ा उप्योग है किसी भी तरह के बुखार को समाप्त करने जो है फीवर किसी भी तरह का फीवर आपको है वाइरल फीवर है वेक्टिरियल फीवर है या टाइफाइट का बुखार आ गया आपको या सरदी जुकाम के कारण कोई बुखार आ गया या करी बार ऐसा होता है कि शरीर से बहुत ज़्यादा श्रम किया बहुत काम किया तो भी बुखार आ सकता है तो किसी भी तरह के बुखार को तोड़ने में श्याम पुल्सी का बहुत बड़ा योगदान है इतना बड़ा योगदान है जो शायद किसी दूसरी चीज का नहीं है तो आप इसको हमेशा घर में रखे और किसी भी तरह का बुखार आए तो इसका भरपूर उप्योग करें इसका उप्योग करने का तरीका बहुत सरल है 15-20 पक्ते इसके तोड़िये श्याम तुलसी के चट्मी बनाके उसका रसले काल लीजे इस रसको गरम कर दीजे इसमें थोड़ा गुड मिला दीजे और अगर आप शहद खा सकते हैं मद खा सकते हैं तो थोड़ा सा मद मिला दीजे और इस रसको मद के साथ मिलाकर नहीं तो गुड के साथ मिलाकर एक एक चम्मत सुबद उपेर शाम अगर लेंगे तो किसी भी तरह के बुखार को तोड़ सकते अंग्रेजी की दवा पैरसी का मोल जो काम करती है वही काम ये तुलसी करती है बहुत अधूत तुलसी का सबसे बड़ा उप्योग है किसी भी तरह के बुखार को तोड़ने में अगर 104 डिगरी, 105 डिगरी बुखार आ गया है तो तुलसी का काढ़ा बना के दीजिए बुखार तुरंत 105 से 102, 101 पे आ जाए काढ़ा कैसे बनाना है तुलसी के पत्वे 15-20 तोड़कर पानी में डाल दीजिए आधा कब पानी में खूँ उबालिये इस पानी को इतना उबालिये कि ये आधा रह जाए फिर इस पानी में थोड़ा गुड मिला दीजिए और गुड मिलाकर पीने लायक जितना गरम है उतना इसको बनाते पी लेजे तो ये काढ़ा है तुलसी का इस काढ़े से कितना भी खराब से खराब बुखार है तुरंत नीचे आता है बहुत ताकत है तुलसी में बुखार तोड़ने को इसी तुलसी का बहुत ज़ादा सदुपयोग सभी माताएं कर सकती है मासिक पाणी से जुड़े हुए एक बहुत खराब रोग में इस तुलसी का बहुत अच्छा उपयोग होता है सफेद पानी आना पांडरे पानी की शुकायत जिसको हम सब लोग आजकल बहुत परिशान है काफी माताओं को यह तकलीफ आजकल हो रही है तो पांडरे पानी जाने की शुकायत जिनको है अंग्रेजी में जिसको लिकोरिया कहते है इसकी सबसे अच्छी आउशब है यही तुलसी, श्याम तुलसी, श्याम तुलसी का भरबूर उप्योग करी है, आपको इस बीमारी से बिल्कुल आसानी से निजात बिल जाएगे, इसको लेना कैसे है, तरीका मैंने बताया है कि इसका काहा बना के ले सकते हैं, नहीं तो चट तो जिन्दगी भर के लिए आपको ये बीमारी खतम हो जाएगे, दुबारा कभी नहीं आएगे, इस तुलसी का दूसरा सबसे बड़ा उप्योग, इसी तुलसी का एक तीसरा उप्योग भी है, बुजुर्गों को जो अधिक उम्र के व्यक्ति हो गए हैं, जिनको आपकी अक्सर शिकायत आती है, बूद बूद पेशाब आती है, फुल कर पूदी भी पेशाब नहीं आती, लगवी के लिए जाते हैं, लेकिन लगवी नहीं होती, कई वार ऐसा सेंसेशन आ जाता है, होती है तो एक दो बूद होती है, आगे नहीं होती, ऐसे सभी नागरिकों के लिए वरद्धों के लिए भी इस तुलसी का अधूत उप्योग है तरीता मैंने बता दिया एक ही है या तो काड़े के रूप में नहीं तो उसका रस और ये तुलसी एक काम में आती है अगर आपके बाल में बहुत जादा डेंडरफ है बहुत परिशान है ही बनाकर और ये बाल में लगा लिए एक पास के बाद बाल को दो दीजे सब कोंड़ा निकाल ले बेंडरफ आपका एक रख ठीक कर देते हैं और इस तुलसी का एक अच्छा उप्योग है कभी माताओं को मासिक पाड़ी के समय बहुत जास्ती रक्त जाने की शिकायत है इस एक तुलसी का मैंने देखा है अपने शरीर की कम से कम 25 से 30 बीमारियों में इसका प्रयोग हम कर सकते हैं बच्चों के लिए इसका बहुत अच्छा उप्योग है करी बार ऐसा होता है कि बच्चों के शरीर में पेट में कीड़े हो जाते हैं जन्तु हो जाते हैं और उस इसके कारण वो बहुत परेशान गयती है अक्सर ऐसी परेशानी उनको आती है कि आप तो बहुत अच्छा अच्छा खाना किलाते हैं लेकिन वो सब खाना उनके जन्तु खा जाते हैं शरीर को नहीं लगता अगर ऐसी जराबी संभावना लगे कि बच्चों को शरीर में जन ब्रण जिसको पहते और इतना भहेंकर घाव हो गया कि भरता नहीं उसमें से लसी भी निकलती है उसमें से रक्त भी निकलता है घाव भरता नहीं है तो ये जो तुलसी की चट्नी बना के आप लगा दें तो खराब से खराब घाव भर जाता है तो ये तुलिसी अपने घर में जरूर रखे, कम से कम स्वेंपाख घर के नजबीद रखे, गंबले में लगा कर रखे और घर में थोड़ा बड़ा बनीचा है, तो ज्यादा बड़े इलासे में लगाते रखे, बहुत काम आएगे, हमेशा काम आएगे और एक बिमारी है आखों में, जिसको रेटिना